आज के वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे Suprabhatam Sanskrit Pathmala Class5 का तेरहवां पाठ। इस पाठ में हम लोग अव्यय शब्दों के बारे में जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले ये देखते हैं कि अव्यय क्या है। जो शब्द सदा एक जैसे रहते हैं, कहने का मतलब है कि बाकी शब्द जैसे संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया आदि जो होते हैं वो लिंग, वचन और काल के अनुसार परिवर्तित हो जाते हैं। जैसे लड़का है तो उसका लिंग परिवर्तित होता है तो लड़की हो जाता है, घोड़ा का घोड़ी हो जाता है। और संस्कृत में उसी तरह बालक, बालिका, अश्वः, अश्वा करके हो जाता है। वचन के अनुसार अगर एक वचन में है तो बालका है, बहुवचन में है तो बालका हो जाता है। तो वैसे शब्द जो लिंग, वचन, लकार और विभक्ति के अनुसार परिवर्तित नहीं होते हैं, हमेशा एक जैसे रहते हैं, उन्हें अव्यय कहते हैं। अव्यय किसी भी परिस्थिति में उनका रूप परिवर्तित नहीं होता। जैसे अपि मतलब भी, यदा मतलब जब, तदा मतलब तब। अब कुछ महत्वपूर्ण अव्ययों के बारे में हम लोग देखेंगे। वानरः उपरि अस्ति, बंदर ऊपर है। रमा लता च खेलतः, रमा और लता खेलती, यहाँ पे ऊपरी और च जो है अव्यय है। यत्र मेघः तत्र वर्षा, जहाँ बादल वहाँ वर्षा। सह अपि पठति, यहाँ पे अपि अव्यय है, वह भी पढ़ता है। सिंह उच्चै गर्जति, शेर जोर से गरजता है। अंकितः कुत्र वसति, अंकित कहाँ रहता है, कुत्र शब्द जो है वो अव्यय है। अधुना सा वदति, अब वह बोलती है। कच्छपः शनैः शनैः चलति, कछुआ धीरे धीरे चलता है। तो इस प्रकार से ये जो डार्क लिखे हुए शब्द हैं वो सारे अव्यय हैं और इनका रूप आप देख रहे हैं कि वचन, लिंग और विभक्ति के अनुसार परिवर्तित नहीं हो रहा है। यहाँ पर कुछ ध्यान देने योग्य बातें हैं कि अव्यय जो होते हैं प्रायः प्रश्नवाचक यानी प्रश्न पूछने के लिए, स्थानवाचक स्थान को दर्शाने के लिए या समयवाचक समय को बताने वाले होते हैं। यानी प्रश्न पूछने वाले, स्थान को जता जनाने वाले या स्थान को सूचित करने वाले और समयवाचक होते। जैसे यहाँ पे कुत्र देखेंगे, स्थानवाचक है। उच्च जोर से क्रिया की ए, उसकी गतिविधि को बता रहा है। अधुना ये अब ये समयवाचक है। शनैः शनैः धीरे धीरे ये क्रिया की रीति को बता रहा है। तो इस तरह से अव्यय जो होते हैं प्रायः प्रश्नवाचक, स्थानवाचक और समयवाचक होते हैं।
अब यहाँ पे कुछ अव्यय शब्द दिए गए हैं, आप इन्हें अवश्य याद करेंगे। इन्हें याद करने से ना आपका पूरा ये चैप्टर जो है बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। अगर क्योंकि इसका रूप जो है परिवर्तित नहीं होता है और कभी-कभी इन अव्ययों से वाक्य बनाने के लिए आ जाता है, तो आपको ये अवश्य याद कर लेना चाहिए। और इससे इसको याद करने के बाद आपका five, six, seven, eight, nine, ten तक ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप लोग ज़रूर इस चैप्टर के जितने भी अव्यय शब्द हैं उन्हें याद करेंगे, उनका अर्थ याद करेंगे। अब चलते हैं हम लोग इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को देख लेते हैं। सबसे पहला मेरा प्रश्न है मौखिक, इसका उच्चारण करना है। शुद्धम उच्चारणम करो तो शुद्ध उच्चारण करें। यावत, यावत का मतलब होता है जब तक, किमर्थम किस लिए, क्यों, इदानीम इस समय, सर्वत्र सभी जगह, नक्तम रात में, मृषा झूठ, सदा हमेशा और कथम कैसे। अगला प्रश्न है उच्चारणम कृत्वा अर्थम वदत, उच्चारण करके अर्थ बताना है। दिनेशः कुत्र गच्छति, दिनेश कहाँ जाता है। बालकः तत्र पठन्ति, लड़के वहाँ पढ़ते हैं। ईश्वर सदैव रक्षति, ईश्वर हमेशा रक्षा करता है। कंदुकम तत्र अस्ति, गेंद वहाँ है। अगला प्रश्न है लिखित प्रश्नों के उत्तर दें। तो विकल्पेभ्य उचितम उत्तरम चित्वा लिखत, विकल्प से उचित उत्तर चुनकर लिखना है। जो शब्द लिंग, विभक्ति या वचन के कारण नहीं बदलते हैं उन्हें कहते हैं क्या, तो अव्यय। आम शब्द का अर्थ है हाँ। श्वः शब्द का अर्थ है आने वाला कल। च अव्यय का संस्कृत में प्रयोग होता है एक शब्द से पहले, दो शब्द के बाद, बीच में। तो इसका होगा ये वाला गलत है, दो शब्दों के बाद, जैसे रमा लता च, दो शब्दों के बाद होता है। क्वेश्चन नंबर टू में हम लोगों को शब्दों की सहायता से रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। अवकाश अस्ति तो अद्य। सिद्धिका कुत्र गच्छति, कहाँ जाती है। पाखी सदा सत्यम वदति, पाखी हमेशा सच बोलती है। अश्वः तीव्रम धावती, घोड़ा तेज दौड़ता है। वृद्धा शनैः शनैः गच्छति, बूढ़े जो लोग होते हैं वो धीरे धीरे चलते हैं। ईश्वर सर्वत्र अस्ति, ईश्वर सभी जगह है।
अब यहाँ आप देख रहे हैं इस तरह के प्रश्न आपके अभ्यास प्रश्नों में पूछे जाते हैं। आप अगर अव्ययों को याद कर लेंगे, उनका अर्थ आपको पता रहेगा, तो आपके लिए वाक्य बनाना बहुत ही सरल हो जाएगा। च च का मतलब और होता है। तो आप देख रहे हैं कि रमा लता च, यहाँ आपने देखा कि दो शब्दों के बाद च का प्रयोग हुआ है, तो रमा और लता खेलती हैं। नैव नैव मतलब नहीं, सह नैव गच्छति, वह नहीं जाता है। किमर्थम किमर्थम मतलब किस लिए, क्यों। तो हम किमर्थम पृच्छसि, तुम क्यों पूछते हो या किस लिए पूछते हो। नक्तम नक्तम मतलब रात में। अहम नक्तम पुस्तकम पठामि, मैं रात में पुस्तक पढ़ता हूँ। अधुना अब, अधुना अहम गच्छामि, अब मैं जाता हूँ। तरही तरही मतलब तो, स गच्छति तरही अहमपि गच्छामि, वह जाता है तो मैं भी जाता हूँ। अब देखेंगे उदाहरण के अनुसार कोष्टकानि पूरयत। इन शब्दों को मिलाकर के यहाँ पे आपको एक शब्द बनाया गया है। तो कु में तह जोड़ेंगे कुतः, त में तह जोड़ेंगे ततः, पुरा, अद्य, सर्वत्र, अधः। अब देखेंगे ततः मतलब होता है, कुतः मतलब कहाँ से, ततः मतलब वहाँ से, पुरा मतलब प्राचीन, अधः मतलब अद्य मतलब आज, सर्वत्र मतलब सभी जगह, अधः मतलब नीचे। अब यहाँ है AvyayPadani Ch13 लिखत, इन वाक्यों में से अव्यय पद को चुनकर लिखना है। तो अद्य, ऊपरी, अधः, सदा और हया। हया मतलब होता है बीता हुआ कल, स्व मतलब होता है आने वाला कल। अगला प्रश्न है, हम अपने जीवन में कभी तो बहुत खुश हो जाते हैं और कभी बहुत दुखी हो जाते हैं। जब कोई खुशी आती है तो हम सारी शिकायतें भूल जाते हैं और दुख में बहुत जल्दी आकुल व्याकुल हो जाते हैं। ऐसी परिस्थिति में आप क्या-क्या करेंगे? नीचे लिखे कथनों में के आगे हाँ नहीं लिखिए। बदलते वक्त के साथ में शांत रहने की कोशिश करेंगे, हाँ। ईश्वर में श्रद्धा रखेंगे, हाँ। घबरा जाएंगे, नहीं। किसी से लड़ाई करेंगे, नहीं। बदलते वक्त में अवसरवादी बनेंगे, हाँ। जैसा आपका समय कहे उस समय के अनुसार करना चाहिए। बदलते वक्त के साथ बदलते वक्त के साथ बदल जाएंगे, ये भी सही है, बदल जाना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा ज़िद्दी बनेंगे तो भी ए, उसका डिसीजन जो होता है वो सही नहीं होता, इसलिए बदलते वक्त के साथ इंसान को बदलते रहना चाहिए। अब यहाँ देखेंगे कुछ शब्द दिए गए हैं जिनकी सहायता से आपको अव्यय शब्दों को बताना है, बनाना है। जैसे यहाँ देखेंगे, यहाँ पे है ततः, ततः है ना, तरही, यदा, अत्र, तथा, अधः। उसके बाद यहाँ पे है आपका यदा, यत्र, यदि। तो इस तरह से आप इन शब्दों की सहायता से अव्यय शब्दों को बना सकते हैं। अब अगला परियोजना कार्य है, बहुत से छात्र कहते हैं कि मैम बता दीजिएगा। तो यहाँ देखेंगे, यहाँ पे आपको कर्ता, अव्यय, धातु, इन तीनों शब्दों का प्रयोग करके वाक्य बनाना है। यहाँ एक आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताया गया है। दूसरा वाक्य देखेंगे, अहम श्वः आगच्छामि, मैं कल आऊँगा। त्वं कुत्र गच्छसि, तुम कहाँ जाते हो। सः हया आगच्छत्, वह कल गया। वा वानरः उपरि तिष्ठन्ति, बंदर ऊपर रहते हैं। वायु सदा प्रवहति, वायु हमेशा बहती है। वृद्धः शनैः शनैः चलती, बूढ़े धीरे धीरे चलते हैं। गजः तीव्रम धावती, हाथी तेज दौड़ता है। सूर्य प्रातः उदयति, सूर्य प्रातः उगता है। और जलम नीचे प्रवहति, पानी नीचे की ओर बहता है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने इस पाठ के का हिंदी अनुवाद और इसके अभ्यास प्रश्नों को देखा। मुझे उम्मीद है कि आप सभी बच्चों के लिए मेरा ये प्रयास बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा अपने विचार कमेंट के द्वारा अवश्य बताएंगे और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करेंगे, ताकि इतना मेहनत करके हम आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करते हैं कि संस्कृत भाषा का प्रसार हो सके, अधिक से अधिक बच्चे इसे जान सकें, सीख सकें। तो कृपया मेरे इस मिशन में आप लोग मेरी सहायता करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे लोग लोगों को संस्कृत सीखने में आसानी हो। यही कारण है कि मैं बच्चों का बेसिक चैप्टर लेके चलती हूँ ताकि इन बुकों को पढ़ने वाले बच्चे आसानी से संस्कृत समझ सकें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।